दोस्तों लॉंच किया है सौराज ने छोटे किसानों के लिए 4x4 का छोड़ा ट्रक्टर वो भी सबसे सस्ती कीमत के साथ में और दोस्तों सबसे मज़े की बात तो यह है इस 4x4 के छोड़ा ट्रक्टर पर अब आपको 60 गेर बॉक्स देखने को मिलने वाला है जो कि सौराज अपने बड़े-बड़े मॉडलों पर 60 गेर बॉक्स और 4x4 का ओप्सन देती थी इसमें आपको हाई और लो लीबर के साथ में 8 प्लस 2 का गेर बॉक्स देखने को मिलने वाला है जो कि कमपनी ने इस ट्रक्टर पर दिये है फुल्ली पार्ट गेर कॉंश्टन्ट में 60 गेर बॉक्स जो कि काफी बहतर गेर गई इसमें यूज किया गया है दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं ट्रक्टर का लुक कुछ इस तरह का देखने को मिलने वाला है और सबसे मज़े की बात तो यह है यह ट्रक्टर आपको 40 HP कडेगरी के अंदर भी 4Y4 में मिलने बाला है जो कि अन्य ट्रक्टर कमपनी आज तक जो फीचर्स अपने बड़े बड़े ट्रक्टर पर नहीं दे पाई है इस छोटे 4Y4 कमपनी ने लॉंच करकर ट्रक्टर को छोटी किसानों को सपना साकार कर दिया है जो किसान भाई सस्ती कीमत के साथ में 4Y4 ट्रक्टर खरीदना चाते थे यह ट्रक्टर ले सकते हैं क्योंकि सुराज ने इस ट्रक्टर को लॉंच किया है 40-45 HP कर गरी अंदर जिसमें आपको काफी बहतर इंजिन भी देखने को मिलने वाला है दोस्तों कमपनी ने इस ट्रक्टर पर दिया है 150 NM का हाईट और गिंजन जो कि देखा जातो 40-45 HP कर गरी अंदर यह ट्रक्टर आपको मिलने वाला है और दोस्तों मैं बताना चाहूँगा सुराज अपने किसी भी मौडलो पर किलियर HP नहीं बताता है जैसे कि माल लेते हैं यह ट्रक्टर 40-45 HP कर गरी अंदर आता है तो इसमें कमपनी ने 40-45 HP दिया है 8-3-20 का आंगे वाला टायर साइज देखने को मिलने वाला है जो कि देखा जा तो यह ट्रक्टर पर आपको काफी बहतर टायर साइज का यूज किया गया है और इसमें अगर बात करें आंगे वाल टायर साइज के पीछे वाल टायर साइज की तो इसमें आप देख सकते हैं 1368 इसका आंगे वाले टैर साथ में पीछे वाले टैर आपको देखने को मिलने वाले है दोस्तों कमपनी ने इस ट्रक्टर पर जो ब्रेक दिये हैं ओइल वाले ब्रेक देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको काफी जादा हैवी ड्यूटी पैडल के साथ में देखने को मिलने वाले हैं और इसके पैडल आप देख सकते हैं कमपनी ने काफी जादा हैवी ड्यूटी बना कर दिये हैं और इसमें आपको जो गेर के लीवर देखने को मिलने वाले हैं कम्पनिये काफी बैतर और लंबे साज की बना कर दिये हैं जो कि अन्दर्टर कम्पनियां सेंटर सिप्ट गेर बॉक्स को हिटेर हमेडा करकर साइट सिप्ट गेर बॉक्स बना देती हैं इसमें आपको फुली साइट सिप्ट गेर बॉक्स देखने को मिलने वाला है कमपने ने इस्ट्रक्टर पड़ दिया है डिवल डिवल टेंडम पंप जो की एक पंप देख सकते हैं हाड्रोलिक के लिए और एक पंप श्टेरिंग के लिए हो जाता है उसे के नीचे आपको इंजिन और फिल्टर की पोजिशन देखने को मिल जाती है वहीं अगर बात करें इसके फ्रेंट टेक्सल की तो फ्रेंट टेक्सल भी हाँ देख सकते हैं काफी जाता है वेडिव डिवटी इसमें आपको विवल एंप पील टापको फ्रेंट टेक्सल देखने को मिलने बाला है दोस्तो सोराज के जितने भी model आ रहे हैं, आज के टाइम पर आप देखा जातो, company ने उसमें logo changes कर दिये हैं, और इसमें आपको chrome furnace के साथ में logo दे रही हैं, दोस्तो इसके axle पर आपको greasing point देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि इसके axle पर आपको smoothness मिल दी रहे, और आप tractor चलाते समय steering इसमें hard ना हो, दोस्तो अगर बात करें इस tractor के पूरे look की और engine की, तो पूरा look आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह के देखने को मिलने वाला है, और यह tractor अब आपको 3 cylinder engine में मिल जाता है, दोस्तो इसका model आपको एक model आता है, जो कि company उसे 4 cylinder engine पर launch करती है, लेकिन यह tractor आपको 3 cylinder engine पर दिया गया है, जो कि सौराज खुद का अपना इसमें सौराज division का engine पर वाइड करा रहा है, दोस्तो बात करें इस इंजिन के सांथ सांथ इसकी SFC की, तो इसकी SFC मैं पूर दिखाना चाहूँगा, फिर बात करेंगे engine की, जिसके चलते आप लोग भी idea लगा स दोस्तो यह ट्रक्टर पर आप देख सकते हैं, कमपनी ने 4x4 का sticker भी लगा कर दिया है, और यह ट्रक्टर आपको 3 star यानि की 3 star के सांथ में मिलने वाला है, दोस्तो बात करेंगे engine की, तो कमपनी ने इसकी SFC की सांथ में मिलने वाला है, जिसमें आपको 45 HP की तागत जनरेट देखने को मिल जाता है, और इसमें कमपनी ने दिया है 370cc क्यूबिक कैपसिटी, और इसमें आपको engine की 2000 rated RPM देखने को मिलने वाले है, यानि कि यह ट्रक्टर engine की 2000 rated RPM के सांथ में 40-45 HP की तागत जनरेट करने वाला है, और दोस्तो इसमें कमपनी ने दिया है 3 stage वाल वाल वा 3460 mm की मिल जाती है, दोस्तो अगर बात करें सामने की, तो सामने आप देख सकते हैं कुछ इस तरक सिस्टम देखने को मिलने वाला है, जो कि जाले के उपर आपको आज की टाइम पर नया लोगों देखने को मिल जाता है, जितने भी सोराज की मॉडल आ रहे हैं अंदर टाइ जो कि काफी बहतर ग्राउंड के लिए इसमें मिल जाता है, दोस्तो ट्रक्टर के देख सकते हैं इस पेज की यह फिर अगर बात करें इसकी प्लेटफर्म की तो काफी बहतर प्लेटफर्म देखने को मिलने वाला है, जो कि सोराज अपने हर मोलो पर अलमॉस्ट यही जो कि सोराज अपने हर मोडलो पर अथिकतर डवल लीवर ही प्रवाइट कराते है, बात कर अगर इसकी आगे वाले स्टेरिंग की तो इसमें आप देख सकते हैं सिंगल एक्टिंग हाइड डॉलिक पावर स्टेरिंग का यूज की यह जो कि सैलेंडर आपको काफी जादा है भी जूटी देखने को मिलने बाला है, दोस्तो इसमें अगर बात करें और भी कुछ एक्ट्रा फीचर्स की तो इस नए मॉडल पर एड़ किया गया है डिफरेंसियर लोग जो कि सोराज पहले अपने बड़े-बड़े मॉडलो पर देता था, लेकिन इस छोटे मॉडल पर अब आपको डिफरेंसियर लोग भी देखने को मिलने बाला है, जो कि सोराज ने देखा जा तो 40 HP कड़ेगरी के अंदर इसी मॉडल पर ही हाइड़ोलिक लोग के साथ साथ इसमें आपको डिफरेंसियर लोग प्रवाइड कर आया है, जो कि अंदर रक्तर पर आपको छोटी मॉडल पर डिफरेंसियर लोग देखने को नहीं मिलता है, तो दोस्तो इसमें आप देख सकते हैं, सिस्टम कुछ इस तरह कर देखने को मिल जाता है, अब चलते हैं तो ट्रक्टर की पीछे और बात करते हैं, पीछे के प्रुफाइल की साथ ही जानेंगे लिप्टिंग क्य सिटी दिया है, कमपणी ने काफी बहतर 1500 किलोग्राम की लिप्टिंग के पसे इसमें इस्ट्रक्टर को लॉंच किया है, और इसमें आपको जो पीटियो मिलने वाली है, 540 मल्टी स्पीड पीटियो के साथ में 38.4 HP के पीटियो पावर देखने को मिल जाती है, दोस्तो डब अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो के लिए एक लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना, इसी तरह के और विश्टियो पावर देखने को मिलने वाली है, जो कि काफी बहतर सेंसिंग भी अट्रक्टर करने वाला है, तो आसा करता हूं दोस्तो वीडियो प पसंद आया होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो के लिए एक लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना, इसी तरह के और विश्टियो देखने के लिए, तो मिलते हैं दोस्तो अंगली वीडियो में अंगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए सभी कि सान भाइयों को दिल से, राम राम